नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजार की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार की चाल में चर्चा होने जा रही है यहाँ पर कृषि फसल बाजार के बारे में। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, एक्सपर्ट्स का क्या कहना है कि किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी आगे देखने को मिल पाएगी, क्या भाव क्या लेवल्स देखने को मिल पाएंगे और वहीं हाजिर बाजारों में क्या रुख देखने को मिल रहा है अभी हाल फिलहाल के अंदर, ये सब जानने की बाजार की चाल में कोशिश करेंगे। शुरुआत करें हम यहाँ पे सबसे पहले कैस्टर सीड से। तो देख रहे हैं कि यहाँ पे कैस्टर सीड का नवंबर वायदा 6416 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, पैंसठ सौ बीस का हाई लगा चुका है, हल्की सी करेक्शन है। हमने कैस्टर सीड की कीमतों को सड़सठ सौ तक कारोबार करते हुए देखा है, लेकिन फिर वहां से कैस्टर सीड का वायदा बाजार फिसलता हुआ नीचे आया है और इस समय चौंसठ सौ के घरों पर कारोबार, कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल जानकारों का कहना है कि कैस्टर सीड के जो फंडामेंटल्स है ओवरऑल मजबूत हैं, वहीं ग्राउंड लेवल पर बात की जाए तो फंडामेंटल्स में कैस्टर सीड का जो बुआई है इस बार कम देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से इसका उत्पादन भी कम ही रहेगा। और जहां पे उत्पादन कम है और बुआई भी कम ही है, दूसरी तरफ इसकी निर्यात मांग ठीक-ठाक देखने को मिल रही है और जो डोमेस्टिक लेवल है, डोमेस्टिक लेवल भी, डोमेस्टिक लेवल पर भी जो कैस्टर सीड की जो डिमांड है ठीक-ठाक देखने को मिल रही है। तो कैस्टर सीड कैस्टर oil की डिमांड अच्छी खासी है डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली भी, जिसकी वजह से एक्सपोर्ट्स भी ठीक-ठाक देखने को मिले हैं। लेकिन वायदा बाजार के अंदर कैस्टर सीड जब तक पैंसठ सौ के ऊपर कारोबार नहीं करता है तब तक कैस्टर सीड की कीमतों में एक ऐसी सीमित दायरे वाला कारोबार वाला रुझान देखने को मिलता रहेगा। कैस्टर सीड में जो सीमित दायरे में अभी कुछ दिनों तक और ऐसी रुझान देखने को मिल सकता है, सीमित दायरे में कारोबार देखने को मिल सकता है, लेकिन जो कीमतें ऊपर में एक बार फिर से छियासठ सौ सड़सठ सौ तक जाती हुई भी नजर आ सकती हैं। तो कैस्टर सीड में ऊपर में छियासठ सौ से लेकर सड़सठ सौ तक का लेवल देखने को मिल सकता है। वहीं नीचे में अभी ऐसी कुछ दिनों तक अभी सीमित दायरे में कारोबार देखने को मिलता रहेगा। ओवरऑल रुझान कैस्टर में तेजी का ही है। बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का दिसंबर वायदा देख रहे हैं चौबीस सौ छिहत्तर पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, चौबीस सौ अट्ठानवे का ही लगा चुका है, दो फीसदी की तेजी है। बिनौला खल में हम देख रहे हैं कि काफी समय से एक सीमित दायरे में कारोबार होते हुए नजर आ रहा है। बिनौला खल की कीमतों को हमने नीचे में तेईस सौ तक भी टूटते हुए देखा था, लेकिन फिर वहां से एक खरीदारी निकली, लेकिन अब देख रहे हैं कि चौबीस सौ के ऊपर ही ज्यादा एक सीमित दायरा देखने को मिल रहा है, जो कि बिनौला खल की कीमतों में अभी कुछ दिन तक और वायदा बाजार में जारी रह सकता है। जब तक जानकारों के अनुसार जब तक बिनौला खल वायदा बाजार में एनसीडीएक्स पर 2500 के ऊपर कारोबार नहीं करता है तब तक बिनौला खल में ऐसी ही बिकवाली का दौर देखने को मिलता रहेगा। बिनौला खल में जानकार अभी बिकवाली ही बता रहे हैं कि बिनौला खल में अभी थोड़ी और बिकवाली देखने को मिल सकती है। जहां पर वायदा में बिनौला खल 2500 के ऊपर निकला तो बिनौला खल में अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। बिनौला खल में कुछ तेजी बिनौला खल में बनती हुई नजर आएगी जो कि 2600-2700 तक जारी रहेगी। तो टेक्निकली और पोजिशनली बिनौला खल का 2500 के ऊपर अभी कारोबार करना काफ़ी ज़रूरी है। वहाँ पर सस्टेनेबिलिटी मिल दिखेगी तभी जाके बिनौला खल में कुछ तेजी बनती हुई नज़र आ पाएगी, वरना ऐसे ही बिकवाली का एक सीमित दायरा देखने को मिलता रहेगा बिनौला खल की कीमतों के अंदर। बात करें यहाँ से अगर मसाला कॉम्प्लेक्स की, तो हमने मसाला कॉम्प्लेक्स में स्पेशली धनिए में अच्छी तेजी आती हुई देखी है, एक रिकवरी आती हुई देखी है। देख रहे हैं धनिया का नवंबर वायदा यहाँ से 8280 पर कारोबार कर रहा है, 8450 का ही लगा चुका है, लगभग डेढ़ फीसदी की तेजी है। और बात करें जीरे की, तो जीरे का नवंबर वायदा देख रहे हैं कि आज इस समय जो शाम के कारोबारी सत्र में कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है 14,910 पे है, डेढ़ फीसदी की तेजी है। और बात करें हल्दी की, तो हल्दी का नवंबर वायदा 7176 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, हल्की सी बढ़त के साथ। हम देख रहे हैं कि मसालों में हल्दी को छोड़ दिया जाए तो धनिया और जीरा काफ़ी ठीक-ठाक कारोबार करते हुए नजर आ रहे हैं। जीरे में और धनिया की कीमतों में पहले के मुकाबले अभी बढ़त देखने को मिल रही है। सबसे पहले अगर जीरे पे फोकस करें तो जीरे की कीमतों को हमने 7,700, 7,600 तक भी नीचे जाते हुए देखा है, फिर वहां से एक रिकवरी बनती हुई नजर आई है। दरअसल कुछ तो त्योहारी मांग है, त्योहारी सीजन का सपोर्ट मिल रहा है कीमतों को, और दूसरा अभी धनिया का जो स्टॉक है वो क-, थोड़ा कम बताया जा रहा है कि धनिया के स्टॉक में थोड़ी कमी देखने को मिल सकती है, उत्पादन भी थोड़ा कम ही रह सकता है, और जो निर्यात मांग है हालांकि थोड़ी कम हुई है लेकिन अभी भी जारी ही है। ऊपरी स्तरों से निर्यात मांग थोड़ी कम हुई है, लेकिन डोमेस्टिकली मसालों की जो घरेलू मांग है भारत में अभी अच्छी खासी ही देखने को मिल रही है। बात करें जीरे की, तो जीरे में जानकार बता रहे हैं कि जीरे की कीमतों में 15,000 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। जीरे में हमने एक शानदार बढ़त आते हुए देखी है, तो 15,000 के भी लेवल्स जीरे में अभी हाल फिलहाल में देखने को मिल सकते हैं। हालांकि जीरे का जो स्टॉक है ठीक ठाक है, व्यापारियों के पास भी और किसानों के पास भी, तो दोनों के पास एडिक्वेट अमाउंट में स्टॉक है, पर्याप्त स्टॉक है, लेकिन फिर भी जीरे की मांग डोमेस्टिकली अच्छी है, त्योहारी मांग का सपोर्ट है, जिसकी वजह से जीरा आने वाले दिनों में तेजी के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ सकता है। तो धनिया और जीरा ये दो मसाले ऐसे हैं जो आने वाले दिनों में अच्छी तेजी के साथ कारोबार करते हुए नजर आ सकते हैं वायदा बाजार के। बात करें हल्दी की, तो हल्दी में हमने देखा है कि जो अगली क्रॉप है, जो अगली वो जो अगली उत्पादन होगा हल्दी का वो अच्छा होने का अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि इस बार अच्छी बारिश हुई है, जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों में एक नेगेटिव सेंटीमेंट बना हुआ है और हल्दी का जो वायदा बाजार है वो एक सीमित दायरे में कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो मुनाफा मसालों में मिल सकता है वो धनिया और जीरे में देखने को मिल सकता है अभी हाल फिलहाल के अंदर। धनिया की कीमतों में 8400 तक पोजिशनल बेसिस पे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, वहीं जीरे में 15000 तक। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से ग्वार कॉम्प्लेक्स की। देख रहे हैं कि ग्वार गम का नवंबर वायदा आज 12,590 पर कारोबार कर रहा है, 12,917 का हाई लगा चुका है, आधे फीसदी की तेजी है। ग्वार सीड का नवंबर वायदा छियासठ सौ इक्यासी पर है, अड़सठ सौ का हाई लगा चुका है। देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड का वायदा बाजार काफ़ी शानदार तेजी के साथ, काफ़ी शानदार बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल ग्वार के जो फंडामेंटल्स हैं काफ़ी ज़्यादा मजबूत देखने को मिल रहे हैं और वायदा बाजार के भी अंदर ग्वार की कीमतों में एक अच्छी खरीदारी निकल के सामने आ रही है। कोई सबसे पहले ग्वार के फंडामेंटल्स जान लेते हैं कि ग्वार में वो कौन-कौन से कारण है जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में एक अच्छी तेजी बनती हुई नजर आ रही है। सबसे पहला तो ये है कि ग्वार की इंडस्ट्रियल डिमांड इस बार थोड़ी बड़ी है। दूसरा और जो मेन फैक्टर में से काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इस बार बुआई के समय, ग्वार की बुआई के समय मानसून की गतिविधियां ज़्यादा देखने को मिली थी। ज़्यादा बारिश के चलते ग्वार की बुआई नहीं हो पाई, जिसकी वजह से ग्वार के उत्पादन पर असर पड़ा है। पहले हम देखते थे कि ग्वार का जो उत्पादन था ठीक-ठाक होता था, लेकिन जो इस्तेमाल है वो थोड़ा कम देखने को मिल रहा था, इंडस्ट्रियल डिमांड इतनी नहीं थी। ग्वार के ऑल्टरनेटिव्स यूज़ किए जा रहे थे इंडस्ट्रीज़ के अंदर, लेकिन अब ग्वार की इंडस्ट्री मांग उठी है। फूड जब से होटल रेस्टोरेंट्स चालू हुए हैं तब से ग्वार की जो डिमांड है वो बढ़ी है। फूड सेक्टर में ग्वार फिर से यूज़ किया जाने लगा है। और, और दूसरा, इस बार जो उत्पादन है ग्वार का बिल्कुल ना के बराबर है। पिछले साल के मुकाबले लगभग इस बार 20 से 25 लाख बोरी होने का ही अनुमान लगाया गया है, यानी कि लगभग 50 से 60 फीसदी कम रह सकता है इस बार ग्वार का उत्पादन। और पिछले अब पहला जो स्टॉक था अब वो यूज़ में आने लगा है, धीरे धीरे स्टॉक निकलना शुरू हुआ है, ख-, खपत होनी शुरू हुई है स्टॉक की ग्वार की, जिसकी वजह से ग्वार की जो स्टॉक है उसमें भी हल्की फुल्की इस्तेमाल के चलते कमी देखने को मिली है। और दूसरा एक और जो मेन फैक्टर है जो ग्वार की कीमतों में तेज़ी का कारण बन रहा है वो इंटरनेशनली है, वो है कच्चा तेल की कीमतों में तेज़ी आना। कच्चे तेल की कीमतों में तेज़ी आ रही है लगातार। हम देख रहे हैं कि कच्चे तेल की जो कीमतें हैं वो एक के बाद एक रिकॉर्ड बनाती हुई नज़र आ रही हैं, जिसकी वजह से कच्चे तेल की कीमतों में तेजी का प्रभाव guar की कीमतों पर भी पड़ता हुआ नजर आ रहा है और जानकार अब लगातार यहाँ से बता रहे हैं कि guar गम तेरह हज़ार के लेवल दिखला सकता है। जिस हिसाब से guar गम बारह हज़ार नौ सौ दस का ही लगा चुका है तो तेरह हज़ार के लेवल्स बहुत ही जल्द देखने को मिल सकते हैं। और बात करें guar सीड की, तो guar सीड में जैसे अड़सठ सौ का हाई लगा है आज, तो guar सीड में सात हज़ार तक के भी लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो guar गम और guar सीड में जो तेजी का जो रुझान है ये आगे भी अभी जारी रह सकता है। बात करें यहाँ से अगर अब खाद्य तेलों की, तो खाद्य तेलों में हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का नवंबर वायदा इस समय पाँच हज़ार एक सौ चौवन पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, पौने तीन फीसदी की गिरावट के साथ। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का जो वायदा बाजार है लगातार गिरता ही जा रहा है। जब से सरकार ने फैसला लिया है कि सोयाबीन की खली का इंपोर्ट किया जाएगा, तब से ही हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की जो कीमतें हैं लगातार एक के बाद एक गिरती हुई नज़र आ रही हैं। दरअसल ऐसे आंकड़े भी सामने आए हैं कुछ इंस्टीट्यूशंस के, जैसे कि सोपा हुआ, सोपा का आंक सर्वे की सर्वे हुआ था जिसमें ये रिपोर्ट निकल के सामने आई है, ये आंकड़े निकल के सामने आए हैं कि सोयाबीन की बुआई का रकबा पिछले साल के मुकाबले इस बार चौदह फीसदी बढ़ा है और जो सरकारी आंकड़ा है वो सोपा के आंकड़ों से भी ज़्यादा है। लेकिन किसानों का कहना है कि जब बुआई के समय बीज ही उपलब्ध नहीं था तो बुआई इतनी कैसे हो सकती है, और अगर बाई चांस इतनी बुआई माना जाए कि हो भी रही है तो फसलें भी इतनी बड़े पैमाने पर ख़राब हुई हैं कि प्रोडक्शन का जो एस्टिमेशन है वो लगाना लगभग नामुमकिन सा है, क्योंकि प्रोडक्शन काफ़ी कम रह सकता है इस बार सोयाबीन का, ऐसा किसानों का भी मानना है, जो किसान अभी ऐसा अनुमान लगा रहे हैं और व्यापारी ऐसा अनुमान लगा रहे हैं। हालांकि ट्रेडिंग बॉडीज ज़्यादा ही बता रही हैं, लेकिन किसान ऐसा नहीं मान रहे। किसानों को यही लग रहा है कि सोयाबीन का उत्पादन बहुत ही कम है, क्योंकि भारी बारिश के चलते फसलें खराब भी हुई हैं। किसी किसी की फसल पूरी सौ फीसदी तक तबाह हो गई है सोयाबीन की खेतों में, जो कटाई के लिए पूरी तरह से तैयार हो चुकी थी, जिसकी वजह से किसानों को लग रहा है कि आने वाले दिनों में सोयाबीन के जो दाम हैं वो अच्छे खासे देखने को मिल सकते हैं। और कुछ जगहों पर ऐसी भी खबरें निकल के सामने आ रही कि, कि कुछ जगहों पर किसानों ने ऐसे संगठन बना लिए हैं छोटे-छोटे, जिसमें किसानों ने ये फैसला लिया है कि अगर उनकी सोयाबीन की फसल दस हज़ार रुपये क्विंटल से नीचे में बिकती है तो वो नहीं बेचेंगे, चाहे घर में स्टॉक करके रख लेंगे, बेचेंगे नहीं, मंडियों में अपनी फसल लेके नहीं आएंगे। एक तरह से देखा जाए तो किसानों का जो इस बार भारी बारिश के चलते नुकसान हुआ है और दूसरा जो इन्होंने महंगे बीज खरीद कर सोयाबीन की बुआई करी है और सर, सरकार के फैसले के बाद उनकी कीमतें जो गिरी हैं, उनको मंडियों में जो उचित दाम नहीं मिला है, MSP भी नहीं मिली है, उसकी वजह से किसानों का ऐसा फैसला और ऐसी कीमत मांगना कहीं गलत साबित भी नहीं हो रहा है। क्योंकि अगर किसानों के नुकसान का आकलन किया जाए तो लगभग जितनी कीमत किसान मांग रहे हैं तो वो सिर्फ उनकी लागत ही है, क्योंकि जो फसल लेकर आ रहे हैं मंडियों में, वो सिर्फ उसी चीज़ की लागत नहीं निकाल रहे हैं, वो उस फसल की भी लागत निकाल रहे हैं जो फसल उनकी भारी बारिश के चलते खराब हुई है। तो अगर किसान ऐसा कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं किसान गलत भी नहीं है, किसानों को गलत नहीं कहा जा सकता है। मौसम की मार पे किसी का जोर नहीं है। आप सिर्फ जो एजेंसीज होती हैं, वेदर एजेंसीज, वो भी सिर्फ अनुमान लगा सकती हैं। भारी बारिश होने से, बाढ़ आने से या फिर तबाही मचने से उसको कोई रोक नहीं सकता है। सेफ्टी मेजर्स लिए जा सकते हैं, पहले से ही उसकी प्रिडिक्शन की जा सकती है और उससे बचना कैसे है वो बताया जा सकता है, लेकिन रोका नहीं जा सकता है। तो जो किसान है वो भी अपनी सिर्फ लागत ही मांग रहे हैं, मुनाफा नहीं मांग रहे हैं। कहीं ना कहीं किसान भी सही है इस मामले में। और किसानों का कहना है कि दस हज़ार क्विंटल से नीचे नहीं बेचेंगे और फरवरी तक होल्ड करके रखेंगे, कुछ किसानों का ये भी मानना है। तो किसान अब धीरे-धीरे करके एकत्रित हो रहे हैं, रणनीति अपना रहे हैं, जिससे कि उनकी जो सोयाबीन की जो फसल है उसका उनको कम से कम MSP के आसपास का दाम भी मिल पाए। क्योंकि अभी देख रहे हैं कि किसानों को MSP भी नहीं मिल पा रही है सोयाबीन की, नीचे में 2200-2400 तक ये दाम मिलता हुआ नजर आ रहा है किसानों को सोयाबीन का, जो कि किसानों के साथ कहीं ना कहीं एक नाइंसाफी भी है। और अब बात कर लेते हैं यहाँ से अब खाद्य तेलों की। तो खाद्य तेलों में देख रहे हैं कि अब सरकार का आज एक और फैसला आया है कि जो सरकार है अब चावल के भूसी का जो तेल है उसके उत्पादन को बढ़ाने पर जोर दे रही है। यानी कि जो सरकार है जो चावल की भूसी का तेल होता है जिसे राइस ब्रांड भी कहा जाता है, सरकार उसके उत्पादन बढ़ाने पर जोर दे रही है। अब सरकार कह रही है कि इससे आयात में निर्भरता कम होगी। अब वो कैसे कम होगी, इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। हम देखते हैं कि जैसे कि फार्मास्यूटिकल्स में, जैसे फार्मा में साबुन बनाने की हुई, ब्यूटी प्रोडक्ट्स हुए, डिटर्जेंट्स हुए, इन इंडस्ट्रीज़ में, इन उद्योगों में काफ़ी बड़े पैमाने पर ताड़ी के तेल का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि पाम oil, पाम तेल का। तो उसका आयात भी भारत बड़े पैमाने पर करता है विदेशों से, खासकर कि मलेशिया और इंडोनेशिया से। अब बाहर थोड़ी भी घट बढ़ होती है तो भारत में खाद्य तेल की कीमतें बहुत तेज हो जाती हैं और इसका असर किसानों की आय पर और उपभोक्ताओं पर पड़ता है, जो बीच में जो कालाबाजारी करने वाले बैठे हैं उन पर नहीं पड़ता है। तो इसको कंट्रोल में करने के लिए सरकार ने ये फैसला लिया है कि चावल की भूसी का तेल का उत्पादन बढ़ाया जाएगा, जिससे कि पाम के तेल को रिप्लेस किया जा सके। चावल का भूसी का जो तेल है, सरकार चाहती है वो ताड़ी के तेल की जगह ले ले, पाम तेल की जगह ले ले, जिसकी वजह से जिन इंडस्ट्रीज़ में ये यूज़ किया जाता है उन इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जाने लगेगा और सरकार को इसका आयात ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। तो आयात पर निर्भरता कहीं ना कहीं देखा जाए तो कम भी होगी। और दूसरा, चावल का जो प्रोडक्शन है भारत में अच्छा खासा होता है। भारत प्रोडक्शन अपनी घरेलू डिमांड के साथ साथ निर्यात भी करता है। इतना चावल होता है भारत के अंदर, इतना अच्छा पैमाने पर अनाज होता है।
और इसके लिए केंद्र सरकार ने राज्यों को उनकी मिलों के क्षमता के अनुसार अपनी पूरी क्षमता का पूरी क्षमता पर चलने का आदेश भी दिया है कि 11 लाख मैट्रिक टन अभी इसकी उत्पादन हो रहा है चावल के भूसी के तेल का, जबकि जो क्षमता का आकलन किया है सरकार ने वो 18 लाख टन का किया है। तो सरकार भी कहीं ना कहीं चाहती है कि उपभोक्ताओं को कहीं ना कहीं राहत मिले महँगे खाद्य तेलों से और किसानों को भी आय ठीक ठाक मिले, क्योंकि जो किसान है अगर आयात पर निर्भरता कम होगी तो किसानों की जो घरेलू उपज होगी, जो किसान उगा रहे हैं, सरकार उसको अच्छे दाम पर खरीद पाएगी। और बाहर विदेशों में जो घटबढ़ होती है तेल की, सरकार, किसान और उपभोक्ता है सभी सारे के सारे इसी उठापटक से, खाद्य तेलों की उठापटक से, बढ़ती कीमतों से कहीं ना कहीं बच पाएँगे। तो धीरे धीरे करके सरकार कोशिश कर रही है। इससे भी पहले सरकार काफ़ी कदम उठा चुकी है खाद्य तेलों की कीमतों को कम करने के लिए, और सरकार का जो प्रयास है वो अभी भी लगातार जारी ही है। तो आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और जब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे YouTube channel market times TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिलहाल बाजार की चाल के अंदर बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।